हेलो एस्टुडेंट्स आज किस अक्टिवेटी में हम सीखेंगे कि किसी समकून त्रिभूज में कार्ण पर बने वर्ग का छेतरफल और ये दो लेक्स पर बने वर्गों के छेतरफलों के योग के बड़ाबर होता है तो इसके लिए हम सबसे पहले एक समकोन त्रिभूज ABC लेते हैं जिसमें कौन A समकोन है तथा कौन A की शामने की फुजा आस्मोल A, कौन B की शामने की फुजा आस्मोल B और कौन C की शामने की फुजा आस्मोल C है अब इसमकुन त्रिभूज का आठ परतिरूप बनाते हैं तथा इन त्रिभूजों को दो एक समान वर गाकार कागज पर चित्र के अनुसार जिपकाते हैं असपस्थ है कि वर गाकार कागज पर बचे शफेद भाग का च्եेतर फल समान होगा पहले वर्ग के शफेद बचे भाग का छेतरफल A2 है तथा दुसरे वर्ग के शफेद बचे भाग का छेतरफल B2 प्लस C2 है अत्ख A2 बड़ाबर B2प्लस C2 इसे अस्पश्ट होता है कि किसी समकोन त्रिभुज में कर्ण पर बने वर्ग का छेत्रफल अन्य दो भुजाओं पर बने वर्गों के छेत्रफलों के योग के बराबर होता है इसे ही पाइथागोरस पर में कहा जाता है Do subscribe for more this step of video